आज मैं आपको बताने जारे जटपट अंडे की तरी कैसे बना जाते हैं मैं इसमें लोगी दो दालचिनी राफ ँस्पोन हल्दी राफ ँस्पोन रालद मिर्च राफी श्पोन धनिया to dr मुझ जीरान पौर्डर, मैं नग्न हमें सेंड़ा हम estoy. अध मैं हम वनोई 7-8 लेसन लज़न, 1ौ itu yardım काली मिर्च, थेल्टाब ततकित न्यवाँ प्याँ चाहिए, और हरे भाइन हम थोड़ा तरह शेकर गार्निशन के लिए और 2 हरे मिर्च गार्निशन के लिए, और इसमें पुड़ा सा दही मैं डाल रहे हूं और चार अंडे सबसे पहले लेसन देचे हुआ लेसन पुड़ा बून गाई एक ट्याज आप बैसे एक ट्याज आपीछे इसमें इसे पुड़ा बूना है इसमें दूट दाशिने भी डाल दीजिए और ठीन गुने कें पुड़ा सा अब लमक भी डाल दीजी लमक आप अभी तेहले कोड़ा से देगे एक ताकि प्याज स्वाज़ा बढ़ गल जाए अब आप फल्दी दीची, लाग मिश्टी दीची, अब आप पानी दीची, साथे मसाले जनना जाएं, बाकी धनिया और जीर दीची, अब आज को थोड़ा गीमी करके आप इसमें दही डाल दीची, में तोड़े हरे प्यान जाब डाल दीची, अब आप एक कटेजी पानी दीची, रेजी किरिए, अब अपने अंदाज से, पहले हमने जब प्याज बूल रहे थे तब अपने थोड़ा से पिया नमक दिया था, अब एक तीजपून नमक दीजे, स्वादल साइ, ये उबाल आगी है ने, अब तो उबाल आगे, अब आप धीरे से इसी ग्रेवी में अंडर को डाल देजिए इसी तरह एक के करके आप अंडा को फोड़िए यह आपका जट पट अंडा करें जालते बच्चे जो होस्टल में रते हैं और जो वर्किंग लीडी से उनके पास टाइम नहीं है इसको बाले या ओमलेट बनाए ऐसे आप डाल देजिए करें देखिए आपका यह जट पट अंडा करी बन गया है लास्ट में आप इसमें तोड़ा से काली मिर्स्ट पॉड़र डालीजिए असां काली बन गया है जट पट अंडा करी अब आप इसको उतार लिए अब इसको हरे प्यांच से आप इसको सजा लीजिए अरे प्यांच से आप इसे गार्नेश कर लीजिए यह इस्पेशली उन स्टूड़िंस के लिए जो घर से बाहर रहते हैं पटाफट न यह जट पट अंडा करी बना सकते हैं बहुत ही जल्दी बन जाते हैं और बहुत स्वादिश्ट होते हैं आपको अगर अच्छा लगे आप करने लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें थैंक यू